लोकसभा चुनाव के पहले कांग्रेस प्रत्याशी ज्योतिरादित्य सिंधिया Shivpuri शहर एवं ग्रामीण क्षेत्रों में नुक्कड़ सभाएं ले रहे हैं। आज उन्होंने Shivpuri के करौंदी क्षेत्र में जाकर नुक्कड़ सभा को संबोधित किया, जिसमें उनके साथ बहुजन समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी धाकड़ लोकेंद्रसिंह राजपूत उनके साथ थे।
राजपूत ने कांग्रेस पार्टी की सदस्यता ली है, जबकि वो अपना नामांकन फार्म बहुजन समाज पार्टी की तरफ से भर चुके हैं और आज सिंधिया के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं। वो सिंधिया के लिए वोट मांगते हुए नजर आए, जिसमें उन्होंने मोदी सरकार को जमकर आड़े हाथ लिया। उन्होंने कहा कि मोदी प्रधानमंत्री आवास तो बनवा देते हैं, पर भगवान राम का आवास कब बनवाएंगे, जिससे वो भगवान राम को तारीख पे तारीख दिए जा रहे हैं। इस दौरान सिंधिया ने भी पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को आड़े हाथ लिया। जनता से बोले, Shivpuri के विकास में शिवराज सिंह ने बहुत आड़े लगाए हैं। इस दौरान सिंधिया थोड़े भावुक भी नजर आए।
कहां का न्याय है?
पंजाब लगा कैसे लगा देंगे? रोटी का भी तो रहे वो हाथ।
तो इस बार करौंदी की जनता,
हाँ
मेरी भावना आप समझ गए हो। इस बार मैं चाहूंगा, क्योंकि अब मांगने की बारी आपकी नहीं है, मांगने की बारी।
हाँ महाराज तुम्हारे
और इस बार खरी खरी मैं सुना दूं, इस बार करौंदी के 36 नंबर वार्ड को भरपाई करनी है 2019 की नहीं, भरपाई करनी होगी 2019 और 2014 की भी भरपाई करनी है।
मैया
12 तारीख को एक भी वोट न छूटे,
मैया की।
एक एक वोट डले। और कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है केंद्र में। और राहुल गांधी ने कहा है, जितने भी गरीब परिवार इस देश में हैं, चाहे वो ग्रामीण में हो चाहे वो शहर में हो, हर गरीब परिवार में पुरुष के खाते में नहीं, महिला के खाते में 72,000 रुपया हर साल राहुल गांधी की सरकार डालेगी।
परिवार को बचपन से जानते हैं। कोई महाराज ऐसे बैठ सकता है आपके बीच में कभी? क्यों भाइयों माताओं, कोई बैठ सकता है? तो फिर जब अपने परिवार का मान के, अपना मान के आपके बीच बैठे हैं, तो भाइयों ये पोलिंग जिताना तो आपका दायित्व बनता है यार, और आपको ये पोलिंग जिता करके उनको देनी पड़ेगी और अपनी प्रशंसा उनको देनी पड़ेगी 12 मई को घर से निकल के मतदान के रूप में। देंगे? देंगे? हाथ उठाओ के महाराज को जिता के पोलिंग देंगे?